Linear programming problem and its dual. Linear programming problem और इसके डुअल को Simplex Tableau की मदद से सॉल्व करना सीखेंगे। इस टॉपिक को समझने के लिए एग्जाम्पल ले लेते हैं। मैक्सिमाइज प्रॉफिट फंक्शन है 18x plus 18y subject to the given constraints. इसके लिए सबसे पहले हम Simplex Tableau कंस्ट्रक्ट करेंगे। ये एक टेबल होता है जिसमें वेरिएबल और कॉफिशिएंट और कांस्टेंट्स को हम लिखेंगे। हम Simplex Tableau कंस्ट्रक्ट करते हैं। तो Simplex Tableau आपने कुछ इस तरह से कंस्ट्रक्ट करना है कि यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पे सारे वेरिएबल्स लिखेंगे, जैसे कि वेरिएबल है सामने x, y और स्लैक वेरिएबल्स होंगे s1 और s2, क्योंकि दो ही कंस्ट्रेंट्स हैं इसलिए दो ही स्लैक वेरिएबल्स होंगे। इसी तरह लास्ट वाले कॉलम में आएगा बेसिक सॉल्यूशन और यहाँ पे हम लिखेंगे जो हमारे स्लैक वेरिएबल्स हैं s1, s2 और इस जगह पे आएगा प्रॉफिट फंक्शन p। अब हम इस टेबल को फिल करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे देखें x, y, s1, s2 और बेसिक सोल्यूशन होगा। यहाँ पे s1 और s2 है और यहाँ पे प्रॉफिट फंक्शन p। क्योंकि अगर हम अपने कंस्ट्रेंट्स को इक्वालिटी में कन्वर्ट करें तो ये बन जाएगा x plus three y plus S one equal to six और इसी तरह से ये बन जाएगा six x plus two y plus S two equal to twelve. तो ये लिखते हैं यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में हमारे पास x की वैल्यू है वन, y है थ्री, एस वन है वन और एस टू है ज़ीरो और बेसिक सोल्यूशन क्या है सिक्स। इनिशियली ये आ जाएगा। इसी तरह नेक्स्ट में है सिक्स, टू, ज़ीरो और एस टू की वैल्यू है वन और बेसिक सोल्यूशन है ट्वेल्व। अब यहाँ पे प्रॉफिट फंक्शन की वैल्यू लिखनी है। हम जानते हैं कि हम किस तरह से इसको करते थे, इन सबको इक्वेशन की दूसरी तरफ ले आते थे। P minus eighteen x minus eighteen y is equal to zero. तो यहाँ पे x की जगह पे वैल्यू आ जाएगी माइनस एटीन और इसी तरह y की जगह पे वैल्यू आ जाएगी माइनस एटीन। प्रॉफिट फंक्शन में स्लैक वेरिएबल्स नहीं हैं तो इनकी वैल्यू आ जाएगी ज़ीरो और प्रॉफिट फंक्शन के अभी कोई बेसिक सोल्यूशन भी नहीं है तो यहाँ पे भी हम ज़ीरो लिख लेंगे। अब हमने पिवटिंग स्टार्ट करनी है। हम जानते हैं कि हम मोस्ट नेगेटिव वैल्यू को इसमें से लेते हैं। अब इसका सारा प्रोसेस एग्जैक्टली वैसे होगा जैसे हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स बना के करते थे। सबसे पहले प्रॉफिट फंक्शन वाले रो में से मोस्ट नेगेटिव नंबर को देखेंगे तो दोनों क्योंकि इक्वल हैं तो आप किसी को भी ले सकते हैं। मैं फर्स्ट कॉलम को ले रही हूँ तो इसका मतलब x वाले कॉलम को हमने डिवाइड करना है बेसिक सोल्यूशन के साथ। तो six divide by one six ही आ जाएगा और twelve divide by six two आ जाएगा। क्योंकि इसका रेशो कम आया है तो इसका मतलब ये हमारा पिविट एलिमेंट होगा। तो अब हम इस एलिमेंट के अराउंड पिविटिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले हमने क्या करना है, सिक्स को वन बनाना है। इसका बाकी सारा प्रोसेस एग्जैक्टली ऐसे ही होगा जैसे हम मैट्रिक्स का करते हैं। अब सिक्स को वन बनाना है तो इस पूरी रो को हम वन बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे। तो जब वन बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा वन। जब टू को वन बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा वन बाई थ्री। इसी तरह से यहाँ पे ज़ीरो ही रहेगा, यहाँ पे वन बाई सिक्स आ जाएगा और ट्वेल्व क्या बन जाएगा टू। अब इसको वन बनाने के बाद इसके ऊपर नीचे रोज कॉलम को ज़ीरो बनाना है, यानी इसके ऊपर इसको भी ज़ीरो बनाना है और माइनस एटीन को भी ज़ीरो बनाना है। इसके लिए दोबारा से हम Simplex Tableau बनाएंगे। तो सबसे पहले ऊपर वाले रो को हम यहाँ पे x की जगह पे जहाँ, जहाँ पे वन है उसको ज़ीरो बनाते हैं। इसके लिए हमें आर वन में से are to को माइनस करना पड़ेगा। वन माइनस वन आ जाएगा zero, three minus one by three आ जाएगा एट बाई थ्री। इसी तरह से वन माइनस ज़ीरो वन ही आ जाएगा और zero minus one by six आ जाएगा माइनस वन बाई सिक्स और सिक्स माइनस टू क्या आ जाएगा फोर आ जाएगा। माइनस एटीन को ज़ीरो बनाना है तो इसलिए इस रो को हमें एटीन से मल्टीप्लाई करके इस रो में ऐड करना पड़ेगा। एटीन माइनस एटीन ज़ीरो आ जाएगा। इसको जब एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ आ जाएगा six minus eighteen plus six आ जाएगा माइनस ट्वेल्व। इसी तरह ये ज़ीरो है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ऐसे ही ज़ीरो रह जाएगा। इसको जब एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा थ्री, फिर ज़ीरो प्लस थ्री is three. इसी तरह से जब टू को एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा thirty six, zero plus thirty six, thirty six ही आ जाएगा। इसके बाद अभी भी लास्ट वाले रो में से नेगेटिव साइन ख़त्म नहीं हुआ तो अगेन हमने दोबारा से पिवटिंग स्टार्ट करनी है। अब के बाद y का जो कॉलम है इसको हम बेसिक सोल्यूशन के साथ रेशो लेंगे। आप रेशो लेके देखें तो ये हमारा पिविट एलिमेंट बन जाएगा। अब हमने इसको वन बनाना है, इसका मतलब जो फर्स्ट रो है इसको हमने थ्री बाई एट से मल्टीप्लाई करना है। फर्स्ट में ज़ीरो है तो ज़ीरो एज it is आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा वन, यहाँ पे आ जाएगा three by eight. Next element बन जाएगा माइनस वन बाई सिक्सटीन और लास्ट एलिमेंट बन जाएगा थ्री बाई टू। अब इस पिविट एलिमेंट के नीचे सारे नंबर्स को हमने ज़ीरो बनाना है। वन बाई थ्री को ज़ीरो बनाने के लिए इसको हमें फर्स्ट रो को वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेकंड में से माइनस करना पड़ेगा।
तो फर्स्ट प्लेस पे ज़ीरो है, इसलिए यहाँ पे वन एज it is रहेगा, इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इसको यहाँ से माइनस कर देंगे तो ज़ीरो आ जाएगा। यहाँ वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दें और ज़ीरो में से माइनस कर दें तो ये आ जाएगा माइनस वन बाई एट और नेक्स्ट हमारे पास आ जाएगा थ्री बाई सिक्सटीन। यहाँ आ जाएगा वन बाई टू, सॉरी ये आएगा थ्री बाई टू। अब इसको भी हमने ज़ीरो बनाना है माइनस ट्वेल्व को, तो इसका मतलब फर्स्ट रो को ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड करना पड़ेगा। ज़ीरो एट एज it is आ जाएगा, ये दोनों सॉल्व होके ज़ीरो आ जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा नाइन बाई टू और यहाँ आ जाएगा नाइन बाई फोर और इस कॉलम में आ जाएगा फिफ्टी फोर। अब अगर हम अपने लास्ट रो को देखें तो इसमें कोई भी नेगेटिव नंबर नहीं है, इसका मतलब हमने यहाँ पे पिवटिंग स्टॉप करनी है। ये हमारा ऑप्टिमल सोल्यूशन है। तो अब हम अपना बेसिक सोल्यूशन लिखते हैं। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या है, x is equal to three by two. इसी तरह y is equal to three by two. X और y की वैल्यूज इक्वल हैं और जो हमारा प्रॉफिट फंक्शन है p वो इक्वल है फिफ्टी फोर के, यानी जब x की वैल्यू थ्री बाई टू हो और y की वैल्यू भी थ्री बाई टू हो तब हमारा प्रॉफिट मैक्सिमम होगा। इसको हम अपने प्रॉफिट फंक्शन में पुट करके वेरीफाई भी कर सकते हैं। ये हमारा प्रॉफिट फंक्शन है P is equal to eighteen into x की जगह पे है three by two plus eighteen into y की वैल्यू है थ्री बाई टू। तो इसको सिंप्लीफाई करें तो ये फिफ्टी फोर के ही इक्वल आता है। इसका मतलब हमारा सोल्यूशन बिल्कुल करेक्ट है। तो Simplex Tableau में सिर्फ प्रेजेंटेशन डिफरेंट है, बाकी सारा प्रोसेस एग्जैक्टली वैसे ही है जैसे हम ऑगमेंटेड मैट्रिक्स में करते हैं। अब हम देखते हैं कि अगर हमने इसी फंक्शन के डुअल को मिनिमाइज करना हो तो वो किस तरह से करेंगे। तो इसके लिए हम इसका डुअल कंस्ट्रक्ट करेंगे। सबसे पहले हम इस प्रॉब्लम को देखते हैं। यहाँ पे इसका डुअल कंस्ट्रक्ट करेंगे। ये मैक्सिमाइज है तो डुअल क्या होगा, मिनिमाइज। मिनिमाइज कॉस्ट फंक्शन होगा, सब्जेक्ट टू द कंस्ट्रेंट्स अभी लिखेंगे। तो इसको हम नाम दे देते हैं you first constraint को, सेकंड को वी नाम दे देते हैं। तो डुअल कैसे कंस्ट्रक्ट होगा, डुअल में हमारे पास वेरिएबल्स होंगे यू और वी। तो u should be greater than equal to zero और v भी greater than equal to zero होना चाहिए। और कंस्ट्रेंट्स लिखेंगे x के कोएफिशिएंट को, फर्स्ट जो कंस्ट्रेंट है उसमें से x का कोएफिशिएंट वन है तो वन इंटू you, you आ जाएगा u प्लस सेकेंड में x का कोएफिशिएंट सिक्स है तो ये बन जाएगा u प्लस सिक्स वी। और यहाँ पे क्योंकि ओरिजिनल प्रॉब्लम में लेस देन इक्वल टू है तो इसमें आ जाएगा ग्रेटर देन इक्वल टू और राइट साइड पे कांस्टेंट आएगा जो प्रॉफिट फंक्शन में x का कोएफिशिएंट है वो एटीन। इसी तरह से नेक्स्ट बनेगा Three u plus two v is greater than equal to eighteen. और हमारा कॉस्ट फंक्शन क्या बनेगा? कॉस्ट फंक्शन बनेगा six u plus twelve v. तो ये हमारे मैक्सिमाइजेशन प्रॉब्लम का डुअल है जिसको हमने मिनिमाइज करना है, और हम जानते हैं कि डुअल की जो वैल्यू है वो एग्जैक्टली वही होगी जो मैक्सिमाइजेशन के मैक्सिमाइज की होगी। यानी जब हमने मैक्सिमाइज किया तो हमारे पास सोल्यूशन क्या आया था? 54 आया था मैक्सिमम वैल्यू। तो डुअल के केस में मिनिमम वैल्यू 54 होगी। इसको हम ग्राफिकली भी शो करते हैं। किसी भी फंक्शन का और उसके डुअल का जो ऑप्टिमल सोल्यूशन है वो हमेशा सेम आता है। इसको ग्राफिकली भी वेरीफाई करेंगे। हम अपने डुअल फंक्शन को दोबारा लिख लेते हैं। इसको हमने मिनिमाइज करना है। कॉस्ट फंक्शन है, वेरिएबल्स हमारे पास है you and we और दो कंस्ट्रेंट्स भी हैं। ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के लिए हम इसको स्लैक वेरिएबल के बगैर लिखते हैं। U plus six v is equal to eighteen और ये आ जाएगा three u plus two v is equal to eighteen, assuming that value of slack variable is zero. Dual problem को ग्राफिकली रिप्रेजेंट करेंगे तो हमारे सामने इस तरह का ग्राफ आ जाएगा। यहाँ पे क्योंकि हमारे पास वेरिएबल है you and we, तो ये हमारा you axis होगा और ये जो वर्टिकल एक्सिस है ये हमारा we axis होगा। अब अपने डुअल Simplex Tableau में जाके हम ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन की वैल्यू देख लेते हैं। वो यहाँ पे है नाइन बाई टू और nine by four. Dual solution में जो डुअल का हम डुअल सोल्यूशन है उसमें हमारे पास ये वाली वैल्यूज होती हैं। ये किसकी वैल्यू है? यू की, और ये वैल्यू है वी की। जो हमारा ओरिजिनल प्रॉब्लम है उसमें ये बेसिक सॉल्यूशंस होते हैं, जबकि डुअल प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन हैं ये जो स्लैक वेरिएबल के नीचे प्रॉफिट फंक्शन के रो में जो पॉजिटिव वैल्यूज आती हैं नाइन बाई टू और नाइन बाई फोर। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं ये है नाइन बाई टू और नाइन बाई फोर। यहाँ पे हमारे फंक्शन की वैल्यू मिनिमम होगी। इसके अलावा जो इसके बाकी कॉर्नर पॉइंट्स हैं वो हैं zero nine, nine by two, nine by four और एटीन ज़ीरो। ये वाला एरिया इसका हमारा सोल्यूशन होगा। ये एरिया इसलिए होगा क्योंकि जो हमारा डुअल प्रॉब्लम है उसमें inequality greater than equal to है, इसलिए ये अबव the line वाला एरिया शेड होगा। अब अगर हम इसमें ज़ीरो नाइन को अपने फंक्शन में पुट करके चेक करें तो यहाँ पे u की जगह ज़ीरो और v की जगह नाइन पुट करें तो कॉस्ट फंक्शन इक्वल आता है 108 के। इसी तरह से अगर हम दूसरा जो कॉर्नर पॉइंट है 18 0 वो पुट करें तब भी 108 आता है। अगर 9 बाई टू और 9 बाई फोर इसमें पुट करके चेक करें तो सी की वैल्यू आती है 54 जो कि है मिनिमम। तो यहाँ ग्राफिकली भी हमने शो कर लिया कि जो हमारे पास ओरिजिनल Simplex Tableau है उसमें और डुअल का जो सोल्यूशन है वह हमेशा सेम होता है। आज हमने सीखा linear programming problem and its dual के बारे में।